खबर हरियाणा से है, जहां वेयर हाउस के चेयरमैन एवं श्रृंग पृथला विधानसभा से विधायक नयनपाल रावत ने कहा है कि कांग्रेस के समय में ग्रामीण क्षेत्र की सड़कों पर पैबंद भी नहीं लगते थे और मुख्यमंत्री मनोहर लाल लगातार ग्रामीण क्षेत्र के विकास पर कार्य कर रहे हैं और इसी के तहत पृथला में लगभग ढाई करोड़ रुपए की लागत से कई ऐसी सड़क अब बनाई जा रही है जो पिछले 20 सालों से कच्ची पड़ी हुई है। विधायक नयनपाल रावत ग्राम पन्हेरा में गांव के लिए जाने वाली सड़क के शिलान्यास अवसर पर बोल रहे थे। इस मौके पर उन्होंने गांव के बुजुर्ग से नारियल फुड़वाकर सड़कों के निर्माण कार्य का शुभारंभ किया। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल की देन है कि आज पृथला में लगभग ढाई करोड़ की लागत से क्षेत्र की कई ऐसी सड़कों का निर्माण कार्य शुरू हुआ है, जिसके कारण लोगों को पाँच से दस किलोमीटर दूर घूमकर सफर करना पड़ता था। इन सड़कों के बनने के बाद ग्रामीणों को काफ़ी आसानी हो जाएगी। आगामी मार्च माह तक पृथला विधानसभा में कोई भी सड़क टूटी हुई नजर नहीं आएगी।
ताकि ना बस को आने जाने में आप एक बात बताओ कि बीस मिनट, पच्चीस मिनट, बीस मिनट लग जाएंगे आपके यहाँ से। फतेहपुर वाली का भी आ गया जी। ये
में क्या है आज का मुख्य आयोजन शिलान्यास भी किया है।
देखिए, कोरोना काल के बाद हमने और हमारी सरकार ने माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी की मेहरबानी से पृथला क्षेत्र की सड़कें जो बहुत ज़्यादा जर्जर हालत में थी, उन सब का सौंदर्यकरण करने के लिए, उन सब की रिपेयर करने के लिए और कुछ सड़कें नई जो हमारे एच एस एम बी जो हरियाणा मार्केट बोर्ड से, मार्केटिंग बोर्ड से जो बनाई जा रही हैं, लगभग दस सड़कें ऐसी पास कराई हैं जो कभी भी इन गाँवों को देखने के लिए नहीं बनी, कोई विधायक या कोई सरकार इनको नहीं बनवा पाई। तो माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी की कृपा से दस सड़कें जो नई हमारी मंजूर हुई हैं, पांच सड़कें अभी और भी हैं जिनको मंजूरी हमारी मिल जाएगी। और आज एक जो हमारे जमा से जो पन्हेरा कला की सड़क थी, जो एक कच्चा रास्ता जिसको था, उसे हमने पक्का करने का निर्णय लिया और बहुत पुरानी इन गांवों की डिमांड थी गांव से गांव जोड़ने के लिए। इनको पन्हेरा और जमा को मिलने के लिए, जाने के लिए कम से कम पाँच किलोमीटर का जो सफ़र था वो ज़्यादा करना पड़ता था, घूम के जाना पड़ता था। आज उसका उद्घाटन।